भारती एतिहास की सबसे प्रसिद चवरी-चवरा घटना पर आधारित फिल्म 1922 प्रतिकार चवरी-चवरा रिलीज से पहले ही चर्चा का केंद्रविंदू बन गई है सरी यू विजन के बैनर तलेवनी इस एतिहासिक फिल्म का ट्रेलर लॉंच हो चुका है फिल्म 30 जून 2023 को भारत के सभी सिनेमा घरों में रिलीज होगी वह इस फिल्म में बिजेपी सांसद और भोजपूरी स्टार रवी किशन भगवान अहीर की बोख्य भूमी का निभा रहे हैं इस फिल्म में कुल 141 कलाकारों ने अपने अभिने का कमाल दिखाया है फिल्म डाइरेक्टर अभिक भानू है जिन्होंने बताये कि फिल्म में अधिकांश कलाकार अस्थानी है जिन्होंने अपनी कला से फिल्म में जान फूंक दी है फिल्म का ट्रेलर लॉंच होने के बाद गोरगपूर सांसद रवी किशन ने कहा कि चौरी चौरा की घटना पर आधारीत इस फिल्म में घटना की सच्चाई दिखाई गई है उन्होंने कहा कि चौरी चौरा घटना के असली नायकों की पहचान को इतिहास में दबाकर रखा गया था जिसे इस फिल्म में प्रस्तुत किया गया है इसके साथ ही भोजपुरी इस्टार रवी किशन ने बताया कि पूरे देश में फिल्म का प्रदर्शन सुनी चित किया गया है। सभी सिनमा घरों में चलने जा रही है। लेकिन आधादिक लिए उनका खून देश की माटी में जरू मिला हुआ है जो हमें हमेशा प्रेणा देता रहता है। गौरतलवों की इस इतिहासिक फिल्म में मुख्य भूमिका में रवी किशन है और फिल्म का निर्देशन अभीक भानू ने किया है। फिल्म सर्यू वीजन बैनर तले बनी है। फिल्म के आर्ट डाइरेक्टर संभू स्वर्मा और धियोपी मनुझ गुप्ता के साथ एडिटर डेडिस सेखरन है। इस फिल्म का ट्रेलर लॉंच हो चुका है जो दर्शकों को काफी पसंदा रहा है। अब देखना दिल्चस्प होगा कि यह एतिहासिक फिल्म फिल्म जगत में क्या एतिहास बनाती है। आज से काउंट टाउं बिगिंस। तीस जुन को मारी फिल्म को तीस हो रही है। फिल्म का नाम हो दिये सुपाइस पतिकार चौरी चौराण। तो देट याद रखेगा तीस जुन। आज से रोज में रहे की जगा है। थैंक यूू।